किन लोगों को कुरकुरे बहुत ही ज़्यादा पसंद है? जिन लोगों को कुरकुरे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, उनके लिए लेके आई हूँ मैं कुरकुरे चीज़ स्टिक, जिसे बनाना बहुत ही ईजी है। ईजी के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा चीज़ी भी है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर बनाते हैं। कुरकुरे चीज़ स्टिक बनाने के लिए दो मीडियम साइज़ का उबला आलू लेना है। इस आलू को ग्रेट करके लेना है। ग्रेट करने से इसमें बड़े बड़े पीसेस नहीं रहते हैं तो बहुत ही आसानी होता है बनाने में। अब इसे हम एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इस आलू में थोड़ा सा मसाला डालेंगे, आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और आधी छोटी चम्मच ऑर्गेनो। बहुत ज़्यादा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है इस आलू में। अब बाइंडिंग के लिए डालेंगे दो चम्मच चावल का आटा। यदि आपके पास चावल का आटा हो तो आप चावल का आटा ही डालें। चावल का आटा डालने से बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बनता है और क्रिस्पी के साथ साथ तेल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच pizza pasta sauce. Pizza pasta sauce से भी बहुत ही बढ़िया आलू में टेस्ट आता है। फ्रेंड्स, यदि आपके पास पिज़्ज़ा पास्ता सॉस नहीं है तो आप टेंशन ना लें, बिना पिज़्ज़ा पास्ता सॉस के भी आप आसानी से बना सकते हैं। अब इन सारी मसाले को आलू में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब ये आलू का मिक्सचर रेडी हो गया। ये मिक्सचर बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है। आपके पास यदि फ्रिज में दो आलू है तो आप इस रेसिपी को आसानी से बना सकते हैं। अब लेना है चीज़ स्लाइस। चीज़ स्लाइस तो आज के डेट में हर घर में आसानी से मिल जाती है, क्योंकि आजकल के बच्चे को चीज़ से बनी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आती है। अब देखिए, इस तरह से हमें चीज़ को पतले स्ट्रिप में कट कर लेना है। अब देखिए, हमने इतने पतले पतले स्ट्रिप में चीज़ को कट किया है। जितनी क्वांटिटी में आप चीज़ कुरकुरे स्टिक बना रहे हैं उस हिसाब से आप चीज़ को कट कर लें। मोस्टली सभी को पसंद आने वाली चीज़ लेनी है कुरकुरे। मैं यहाँ पे पाँच रुपये वाली पैकेट ली हूँ कुरकुरे की। अब ऊपर से थोड़ा सा पैकेट को कट कर देना है। अब पैकेट का एयर निकाल के इस तरह हाथ से ही क्रश कर दें। कुरकुरे बहुत ही आसानी से हाथ से क्रश हो जाएगा। एकदम ऐसा चूरा कर देना है कि एकदम ब्रेड क्रम्ब जैसा बन जाए ये। अब ये कुरकुरे बहुत ही आसानी से क्रश हो गया। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं। अब मैदे का घोल बनाना है, उसके लिए दो चम्मच मैदा लेंगे। अब पानी डाल के मैदा का गाढ़ा घोल रेडी कर लेना है। अब ये गाढ़ा घोल रेडी हो गया, बहुत ज़्यादा पतला घोल नहीं रखना है। अब आलू का छोटे साइज़ का एक लोई लेना है। अब लोई को इस तरह से लंबा कर देना है और इतना लंबा करना है जितना बड़ा चीज़ स्लाइस का स्ट्रिप है बस उतना ही लंबा करना है। बस अब इस तरह से दोनों साइड से आलू को पैक कर देना है। ये आलू रहने के कारण बहुत ही आसानी से ये पैक भी हो जाता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी है। अब इस तरह से हल्के हल्के हाथ से पैक कर लें। अब पूरा चीज़ आलू के अंदर अच्छी तरह से कवर हो गया है। अब इसे हम अलग रख देंगे। अब इसी तरह हम दूसरा पीस भी बना लेंगे। अब इसी तरह हम बाकी का पीस भी रेडी कर लेंगे बना के। ये रेसिपी बहुत ही आसान है बनाना और आसान के साथ साथ बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, क्योंकि चीज़ से बना हुआ है और आज की डेट में हर बच्चे को बहुत ही ज़्यादा चीज़ पसंद भी आता है। अब देखिए, इसी तरह से पूरा को हमें पैक कर लेना है।
अब ये सारा चीज़ स्टिक बन के रेडी हो गया है। अब एक चीज़ स्टिक लेंगे, अब इस तरह से मैदे के घोल में डीप करेंगे और डीप करके कुरकुरे से कवर कर देंगे। अक्सर हम लोग ब्रेड क्रम्ब से कवर करते हैं, लेकिन आज मैं यहाँ पे कुरकुरे से कवर कर रही हूँ। आप भी देखिएगा, कुरकुरे से कवर करके कुरकुरे का टेस्ट आता है तो बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में ये। अब हल्के हल्के हाथ से इस तरह से प्रेस कर देंगे तो कुरकुरे पूरी अच्छी तरह से चिपक जाएगा। अब ये बन के रेडी हो गया। अब इसे हम फटाफट तल लेते हैं। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल पूरी अच्छी तरह से तेज़ आंच में गरम होना चाहिए। अब ये चीज़ स्टिक इस तरह से हमें डाल देना है। बहुत बार ऐसा होता है कि तेल में आप जैसे डालेंगे ये बिखरने लगता है। उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, उस टाइम आप तेल से तुरंत निकाल दें और निकालने के बाद थोड़ा ठंडा करके मैदे के घोल में डाल के फिर कुरकुरे से कवर कर देंगे तो आपका बिखरेगा नहीं। देखिए हमने इसे गोल्डन होने तक तेज़ आंच में तल लिया है, बहुत ही बढ़िया कलर आया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी तरह हम बाकी का भी तल लेंगे। दूसरा बैच भी हम इसी तरह तेज़ आंच में तल लेंगे। तेज़ आंच में ये बिल्कुल भी नहीं बिखरता है और एकदम क्रिस्पी होने तक तल लेंगे। अब ये सारा कुरकुरे चीज़ स्टिक बन के रेडी हो गया। देखने में तो बहुत ही ज़्यादा ज़ोरदार दिख रहा है। ज़ोरदार के साथ साथ ये खाने में भी बहुत ही बढ़िया लगता है क्योंकि ये चीज़ से बना हुआ है। अब मैं आपको एक ये तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना चीज़ी बना है। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये झटपट बनने वाली रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।